Welcome to my YouTube channel Learning with Dignity. My name is Garima. आज हम करेंगे Class-6 Hindi NCERT Vasant book का पाठ 11, Jo Dekhkar bhi nhi dekhte। ये पाठ हेलन केलर द्वारा लिखा गया है और ये एक प्रेरक निबंध है। तो चलिए पाठ शुरू करते हैं। कभी-कभी मैं अपने मित्रों की परीक्षा लेती हूँ, ये परखने के लिए कि वह क्या देखते हैं। परखना यानी जांचना। हाल ही में मेरी एक प्रिय मित्र जंगल की सैर करके वापस लौटी। मैंने उनसे पूछा, आपने क्या-क्या देखा? तो उनका जवाब था, कुछ खास नहीं। मुझे बहुत अचरज नहीं हुआ। अचरज यानी आश्चर्य, वो सरप्राइज नहीं हुई, क्योंकि वो अब इन प्रश्न के उत्तरों की आदी हो गई थीं, हैबिचुअल, मतलब उनको अक्सर इसी तरह के जवाब मिलते थे, तो उन्हें बिल्कुल भी आश्चर्य नहीं हुआ। मेरा विश्वास है कि जिन लोगों की आँखें होती हैं वो बहुत कम देखते हैं। हेलन केलर दृष्टिहीन और बागिर थीं, यानी वो ना तो देख सकती थीं ना ही सुन सकती थीं। क्या ये संभव है कि भला कोई जंगल में घंटा भर घूमे और फिर भी उसे कोई विशेष चीज़ ना दिखे? घंटा भर यानी एक घंटे, यानी एक घंटे घूमने के बाद भी कुछ खास ना दिखाई पड़े। मुझे, जिसे कुछ भी दिखाई नहीं देता, सैकड़ों रोचक चीज़ें मिलती हैं। रोचक यानी जो बहुत खास होती हैं, अच्छी लगने वाली, जिन्हें मैं छूकर पहचान लेती हूँ। मैं भोजपत्र के पेड़ की चिकनी छाल और चीड़ की खुरदुरी छाल को स्पर्श करके यानी छूकर पहचान लेती हूँ। बसंत के दौरान मैं टहनियों में नई कलियाँ खोजती हूँ। मुझे फूलों की पंखुड़ियों की जो मखमली सतह है, मखमली बिल्कुल जो मलमल की तरह चिकनी चिकनी होती है, और फूलों के जो पेटल्स होते हैं उनकी बात हो रही है, तो उनका घुमावदार बनावट महसूस करने में अपार आनंद मिलता है। अपार यानी बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा खुशी महसूस होती है। इस दौरान मुझे प्रकृति के जादू का कुछ एहसास होता है। कभी जब मैं खुशनसीब होती हूँ तो टहनी पर हाथ रखते ही किसी चिड़िया के मधुर स्वर कानों में गूंजने लगते हैं। प्रकृति में जो चिड़ियाँ बेझिझक इधर उधर चहचहाती हैं, जो मधुर स्वर में गाती हैं, वो भी प्रकृति का ही एक अंश है। अपनी उंगलियों के बीच झरने के पानी को बहते हुए महसूस करने में मुझे बहुत आनंद मिलता है। मुझे चीड़ की फैली पत्तियाँ या घास का मैदान किसी भी महँगे कालीन से अधिक प्रिय है। कालीन यानी कारपेट, और उन्हें हरी हरी घास का मैदान जो है वो बहुत पसंद है। बदलते हुए मौसम का समा, समा यानी वातावरण, इन्वायरमेंट, मेरे जीवन में एक नया रंग और खुशियाँ भर देता है। कभी-कभी मेरा दिल इन सब चीज़ों को देखने के लिए मचल उठता है, मतलब बहुत ज़्यादा उत्सुक हो जाती हैं वो इन चीज़ों को देखने के लिए। अगर मुझे इन चीज़ों को सिर्फ छूने से इतनी खुशी मिलती है तो उनकी सुंदरता देखकर मेरा मन और मुग्ध हो जाता। मतलब अगर मैं इनको सिर्फ छू के इतनी खुशी महसूस कर सकती हूँ तो अगर मेरे नेत्र होते, मैं देख सकती, तो मुझे सोचिए कितनी खुशी मिलती। मुग्ध यानी मोहित होना।
परंतु जिन लोगों की आँखें हैं, वे सचमुच बहुत कम देखते हैं। इस दुनिया में अलग अलग सुंदर रंग की संवेदनाओं को नहीं छूते, संवेदना यानी सेंसिटिविटी। मनुष्य अपनी क्षमताओं को कभी नहीं जान पाता, कभी उनकी कदर नहीं करता। कदर करना यानी पहचानना। वह हमेशा उन चीज़ों की आस लगाता है मतलब उम्मीद करता है, जो उनके पास नहीं है। यह कितने दुख की बात है कि दृष्टि के आशीर्वाद को लोग एक साधारण सी चीज़ समझते हैं। दृष्टि यानी देखना। जबकि इस नियामत से ज़िंदगी को खुशियाँ के इंद्रधनुषी रंगों से हरा भरा किया जा सकता है। नियामत होती है ईश्वर की देन, जो गॉड गिफ्ट है, इसे हम नियामत कहते हैं और लोग इसकी कदर नहीं करते। इंद्रधनुषी रंग यानी अनेक प्रकार के रंग। तो ये हेलन केलर द्वारा लिखा हुआ पाठ है, एक लेख है, जो ये प्रेरणा देता है कि हमें प्रकृति का जो सौंदर्य है, जो प्रकृति है, उसे पहचानना चाहिए, उसकी कदर करनी चाहिए। क्योंकि हेलन केलर दृष्टिहीन होने के बाद भी प्रकृति को महसूस कर पाती हैं, मगर हम जैसे मनुष्य जिनके पास नेत्र है, उस प्रकृति को नहीं समझते। तो ये तो हो गया पाठ। अब चलिए इसके शब्दार्थ देख लेते हैं। शब्दार्थ, पहला, परखने। परखने होता है जांचने। अचरज अचरज कहते हैं आश्चर्य या फिर हैरानी को। रोचक होता है अच्छी लगने वाली। समा होता है वातावरण। मुग्ध यानी मोहित। क्षमता कहते हैं ताकत को। कदर कहना यानी पहचानना। आस यानी उम्मीद, होप। नियामत होती है ईश्वर की देन और इंद्रधनुषी रंग यानी अनेक प्रकार के रंग। जो रंग हमको रेनबो में मिलते हैं, उन्हें हम इंद्रधनुषी रंग कहते हैं। लेखिका के बारे में, हेलन केलर का जन्म सन 1880 में अमेरिका में हुआ और उनकी मृत्यु उन्नीस सौ अड़सठ में। ये एक ऐसा नाम है जो घोर अंधकार के बीच भी रोशनी देता रहा। कल्पना करो, जो ना सुन सकता हो, ना देख सकता हो, फिर भी वह लिखना, पढ़ना और बोलना सीख ले। भरपूर आशा आकांक्षा के साथ जीवन जीने लगे और उसके योगदान दुनिया के लिए यादगार बन जाए, ऐसी थी हेलन केलर। जब वे डेढ़ वर्ष की थीं, बचपन में उन्हें एक गंभीर बीमारी हो गई थी, यानी एक ऐसी डिजीज़ जिसकी वजह से उन्हें देखने और सुनने की शक्ति जो है वो चली गई थी। लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। कॉलेज के दिनों में ही प्रकाशित अपनी आत्मकथा स्टोरी ऑफ लाइफ में वे लिखती हैं, मुझे ये तो याद नहीं कि ऐसा कैसे हुआ, कब हुआ, लेकिन ऐसा लगता है कि रात कभी ख़त्म क्यों नहीं होती और सुबह क्यों नहीं आती। दुनिया की सभी भाषाओं में इस किताब को ट्रांसलेट किया गया, इसका अनुवाद मिलेंगे आपको। इसके अलावा उनकी दस पुस्तकें और सैकड़ों लेख प्रकाशित हुए हैं। उन्होंने दुनिया भर में घूम घूम कर अपने जैसे लोगों के अधिकारों और विश्व शांति के लिए काम किया। हेलन केलर भारत भी आई थीं।
तो ये तो हेलन केलर के बारे में बात हो गई। चलिए इसके प्रश्न उत्तर देख लेते हैं। प्रश्न एक, जिन लोगों के पास आँखें हैं, वे सचमुच बहुत कम देखते हैं। हेलन केलर को ऐसा क्यों लगता था? तो उत्तर है, हेलन केलर को ऐसा इसलिए लगता था क्योंकि जो लोग किसी चीज़ को निरंतर देखने के आदी हो जाते हैं, वे उनकी तरफ़ अधिक ध्यान नहीं देते। उनके मन में उस वस्तु के प्रति कोई जिज्ञासा नहीं रहती। ईश्वर की देन जो है, उसका वो लाभ नहीं उठा सकते। प्रश्न दो, प्रकृति का जादू किसे कहा गया है? तो इसका उत्तर है, प्रकृति का जादू वह है जो प्रकृति के रूप को नित्य कुछ न कुछ परिवर्तन करता है। प्रकृति अपने रूप के आकर्षण से हमें अपनी ओर जादू की तरह आकर्षित करती है। प्रकृति में विविधता है। अलग अलग वृक्षों को अलग अलग घुमावदार बनावट और उनकी छाल, उनकी पत्तियों का होना, फूलों का खिलना, कलियों की पंखुड़ियों का मखमली सतह, बागों में पेड़ों के गाते पक्षी, कलकल करते हुए झरने, कालीन की तरह फैले हुए घास के मैदान, ये सब प्रकृति का ही जादू है। प्रश्न तीन, कुछ खास तो नहीं, हेलन की मित्र ने यह जवाब किस मौके पर दिया और यह सुनकर हेलन को आश्चर्य क्यों नहीं हुआ? तो इसका उत्तर है, प्रकृति में चारों ओर देखने और समझने की बहुत सी चीज़ें हैं, फिर भी उनकी मित्र कह रही हैं कि मैंने कुछ खास नहीं देखा। लेखिका का मानना है कि वह कुछ भी नहीं देखना चाहती, वह उन चीज़ों की चाह ज़रूर करती हैं जो उनके पास नहीं हैं। प्रश्न चार, हेलन केलर प्रकृति की किन चीज़ों को छूकर और सुनकर पहचान लेती हैं? पाठ के आधार पर इसका उत्तर लिखो। तो इसका उत्तर है, हेलन केलर प्रकृति की अनेक चीज़ों जैसे भोजपत्र, पेड़ की चिकनी छाल, चीड़ की खुरदरी छाल, टहनियों की नई कलियाँ, फूलों की पंखुड़ियों की बनावट को छूकर वो पहचान लेती हैं। प्रश्न पाँच, जबकि इस नियामत से ज़िंदगी को खुशियों के इंद्रधनुष रंगों से हरा भरा किया जा सकता है, तुम्हारी नज़र से इसका क्या अर्थ हो सकता है? तो उत्तर है, हमारी आँखें अनमोल होती हैं, संसार की सारी खूबसूरती आँखों से ही है। जीवन के सभी रंग आँखों से ही हैं, अतः यह ज़िंदगी बहुत बड़ी then है। इस ज़िंदगी में रंगीन और खुशहाली बनाए रखने के लिए हमें सारे दुखों को दूर रखने में आसानी मिलती है, हम उनको भुला सकते हैं। तो ये तो हो गया इसके प्रश्नोत्तर, शब्द अर्थ और पाठ। आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा और पसंद आए तो लाइक का बटन दबाइएगा।
पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।